हेलो Hindi Medium Academy में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं अरुण कुमार यादव और आज हम समझने वाले हैं कि थेल्स प्रमेय क्या है और इसको हम कैसे सिद्ध कर सकते हैं। देखो, जो थेल्स प्रमेय है इसको आधारभूत समानुपातिकता प्रमेय भी कहा जाता है। अब इससे पहले कि मैं आपको ये प्रमेय समझाना शुरू करूं, आपको एक बात समझनी है कि अगर आप दूसरे चैनल्स पे हमारे विजिट करना चाहते हैं, जो हमारे दूसरे चैनल्स हैं, तो यहाँ पर जो कम्युनिटी पोस्ट वाला सेक्शन है इसके बगल में जो चैनल्स वाला ये लिंक दिया गया है, इस पर अगर आप क्लिक करोगे तो बाकी के जो चैनल्स हैं वहाँ पे भी आप विजिट कर सकते हो। चलिए अब शुरुआत करते हैं इस प्रमेय को समझने से। ठीक है, क्या कहती है ये प्रमेय? ये प्रमेय कहती है यदि किसी त्रिभुज की यदि किसी त्रिभुज की एक भुजा के समांतर अन्य दो भुजाओं को भिन्न भिन्न बिंदुओं पर प्रतिच्छेद करने के लिए एक रेखा खींची जाए तो ये अन्य दो भुजाएं एक ही अनुपात में विभाजित हो जाती हैं। क्या कहने का मतलब हुआ कि अगर हमारे पास कोई त्रिभुज है, मान लो इस त्रिभुज का नाम है ए बी सी, पहले इस प्रमेय को समझो फिर सिद्ध करेंगे। ठीक है, अब मैं क्या करता हूं, अब मैं एक ऐसी रेखा या फिर रेखाखंड खींचूं जो इसकी किन्हीं दो भुजाओं को प्रतिच्छेद कर दे और तीसरी के समांतर हो। जैसे मान लो मैंने यहाँ पर, ठीक है, एक रेखाखंड खींचा, आप रेखा भी खींच सकते हो, जिसका नाम लिखा मैंने डी ई। ये कुछ इस तरह से खींचा है डी ई कि ये समांतर है बी सी के। ठीक है, जो डी ई है ये बी सी के समांतर खींचा, याद रखना। ठीक है, ये बात आपको याद रखनी है कि ये जो चीज़ है ये इसके समांतर खींची गई है। ठीक है, अगर ऐसा है तो इसने देखो ए बी और ए सी को अलग अलग बिंदुओं पर प्रतिच्छेद किया। ए बी को इसने कहाँ पे प्रतिच्छेद किया, डी बिंदु पे, और ए सी को इसने कहाँ पे प्रतिच्छेद किया, ई बिंदु पे। ठीक है ना, तो जिन दो भुजाओं को इसने प्रतिच्छेद किया है अलग अलग बिंदुओं पे, वो आपस में समान अनुपात में विभाजित हुई हैं। कहने का मतलब है कि जो ए डी है, ठीक, ए डी डिवाइड बाई करूं मैं डी बी, तो जो इनका अनुपात आ रहा है वही आएगा ए ई और ई सी का अनुपात, यानी बराबर होगा A E divide by E C के। तो आपको समझ में आ गया होगा कि अगर कोई रेखा या रेखाखंड खींचा जाए, ठीक है, किसी त्रिभुज की दो भुजाओं को प्रतिच्छेद करता हुआ और तीसरी के समांतर हो, तो जिन दोनों भुजाओं को प्रतिच्छेद कर रहा है उनको समान अनुपात में बांटता है। ठीक है, समान अनुपात आप ऐसे भी समझ सकते हो, जैसे मान लो अगर ये चार सेंटीमीटर हुआ और ये दो सेंटीमीटर हुआ, तो मतलब क्या कि दो का डबल आ रहा है चार, तो अगर ये तीन होगा तो ये तीन का डबल ही आएगा, यानी छः आएगा, है ना। चार बटे दो, छः बटे तीन, दोनों बराबर बराबर हो गए। अगर मान लो ये आठ होता, ये सोलह होता, ठीक है, तो यहाँ पर ये तीन होता तो ये छः होता, मतलब जो अनुपात आएगा वही रहेगा। चार बटे दो जो आएगा छः बटे तीन वही आएगा। अनुपात कुछ भी हो सकता है, लेकिन दोनों जगह से अनुपात बराबर आएगा। ठीक है, ये तो खैर एक एग्जाम्पल दिया मैंने आपको। अब अगर आपको ये प्रमेय समझ में आ गई है, अब अगर आपको ये प्रमेय समझ में आ गई है तो इसको सिद्ध कैसे करना है वो देख लेते हैं। ठीक है, सिद्ध कैसे करेंगे, देखो भाई, सबसे पहले यहाँ पे हमें क्या लिखना होता है कि हमें क्या दिया है, तो हमें क्या दिया गया है, एक त्रिभुज जिसमें डी ई समांतर है बी सी के, ठीक है, ए बी सी ये त्रिभुज है, इसमें जो डी ई है वो बी सी के समांतर है, यानी ये चीज इसके समांतर दी गई है। ठीक, अब यहाँ पे हमें सिद्ध क्या करना है, सिद्ध यही तो करना है कि भाई जो इन दोनों का अनुपात आ रहा है वही इनका अनुपात आ रहा है। ठीक है, तो इनके नाम क्या क्या है, A D, D B, A E, E C, यानी कि हमें सिद्ध करना है ए डी बटे डी बी बराबर आएगा ए ई बटे ई सी। इतना समझ में आ गया। अब इसके बाद हमें कुछ रचना करनी पड़ेगी इसको सिद्ध करने के लिए। ठीक है, क्या रचना करनी पड़ेगी, बी को ई से मिलाना है, यानी कि ये जो पीला वाला हिस्सा दिख रहा है ये रचना है, बी को ई से मिलाया, सी को डी से मिलाया, ठीक है, और ई एन लंब खींचा है ए बी के ऊपर, यानी यहाँ पे 90 डिग्री बन रहा है, याद रखना। ठीक, और डी एम लंब खींचा है ए सी के ऊपर, यानी यहाँ पे 90 डिग्री का कोण बना रहा है, ये भी याद रखना। ठीक है, ये रचना थी, जो रचना करी है मैंने लिख दी भाई, बी को ई से मिलाया, सी को डी से मिलाया, ई एन लंब ए बी खींचा और डी एम लंब ए सी खींचा। ठीक है, इसके बाद अब उपपत्ति यानी जो प्रमाण है हमारे पास, जो प्रूफ है हमारे पास, अब उसकी बात कर लेते हैं। ठीक है, कैसे करेंगे इसको, देखो यार हमें कुछ इस तरह से, ठीक है, इसको लेके चलना है कि यहाँ पर जो सिद्ध करना है इसको देखो, सबसे ऊपर क्या आ रहा है ए डी। आप यहाँ पे एक ऐसा त्रिभुज लो जिसमें इसकी एक भुजा ए डी आए। तो मैंने यहाँ पे क्या लिखा, मैंने लिखा क्षेत्रफल किसका, त्रिभुज, एक ऐसा त्रिभुज जिसकी एक भुजा ए डी आ जाए, मैंने लिखा ए डी ई। ठीक है, ध्यान से देखना, बहुत आसान प्रमेय है ये, बराबर। ठीक है, देखो क्षेत्रफल क्या होता है त्रिभुज का, एक बटे दो, ठीक है, यहाँ पे लिख देता हूँ, क्षेत्रफल क्या होता है त्रिभुज का, एक बटे दो आधार गुणा में ऊंचाई, संगत ऊंचाई। ठीक है, तो यहां से ए डी ई, ठीक है, इसको मैं हाईलाइट कर दूं तब आपको ज्यादा अच्छे से समझ में आएगा। ये वाला त्रिभुज है ए डी ई। ठीक है, तो यहां पर इस त्रिभुज में ए डी ई में ए डी को अगर मैं आधार मानूंगा तो इस पे ऊंचाई क्या हो जाएगी, ये जो 90 डिग्री सामने से आगे बन रहा है, यानी कि ई एन हो जाएगा इसकी ऊंचाई। तो मैंने यहाँ पे क्या लिखा, एक बटे दो गुणा में, ठीक है, आधार की जगह, ठीक है, आधार की जगह क्या आ गया ए डी गुणा में ऊंचाई की जगह क्या आ गया ई एन। ठीक है, अब देखो, अब मुझे ए डी के नीचे क्या चाहिए, डी बी, तो मैं यहाँ पे एक ऐसे त्रिभुज का क्षेत्रफल निकाल के डिवाइड कर दूंगा जिसकी एक भुजा डी बी आ रही हो। ठीक है, अब यहाँ से देखो डी बी, मैं क्या कर रहा हूँ यहाँ पे, अब इसको मैं डिलीट करता हूँ एक बार थोड़ी देर के लिए।
ठीक है, अब आपको देखना है त्रिभुज, ठीक है, ध्यान देना, अब आपको देखना है त्रिभुज डी ई बी में, ठीक है, ये वाला जो त्रिभुज है, ठीक है, मैंने इसको किससे डिवाइड कर दिया, इसको डिवाइड कर दिया क्षेत्रफल किसका, त्रिभुज D E B, D E B, ठीक है, कितना हो जाएगा, एक बटे दो आधार गुणा लंब, ठीक है, इस त्रिभुज के लिए, ठीक है, आधार मैं किसे मान रहा हूं, बी डी को, ठीक है, या डी बी बोल दो आप। अच्छा, अगर मैं यहाँ पे डी बी यानी इसको आधार मानूंगा तो इसके लिए ऊंचाई क्या होगी, जो सामने वाले शीर्ष से इस पे आ रही है, लेकिन अंदर तो कोई नहीं आ रहा, लेकिन ये बाहर देखो, ये जो ऊंचाई है यानी कि ई एन, यही इसके लिए भी काम करेगी। अब ये बात हो सकता है कुछ लोगों को अजीब लगी हो, ठीक है, क्योंकि ये तो त्रिभुज से बाहर जा रही है चीज़, ठीक है, फिर से देख लो, त्रिभुज तो देखो ये है, ठीक है, जबकि ऊंचाई कहाँ चली गई, बाहर, तो उससे कोई दिक्कत नहीं है। बस आपको याद रखना है कि जो आपने आधार माना है यानी कि ये, इसी को अगर आप, आप, आप आगे बढ़ा दो, ठीक है, और इसके शीर्ष से यहाँ पे नब्बे बने, तब भी ऊंचाई वही रहती है, ठीक है ना। ये नहीं है कि ऊंचाई कहीं और लेके आओगे, क्यों, क्योंकि यार एक बिंदु से एक रेखा पे आप एक ही लंब खींच सकते हो, तो या अगर इसको आगे बढ़ाओगे तो यही तो सीधी रेखा बन रही है, तो इस बिंदु से अगर लंब यहाँ पर है तो ये वही रहेगी ऊंचाई, यही सबके लिए काम करेगी। मतलब क्या है कि भैया इस त्रिभुज के लिए भी ऊंचाई यही रहेगी, भले ये बाहर जा रहा है। इसको आप ऐसे समझ सकते हो कि जैसे ये थोड़ा टेढ़ा बना हुआ, अगर मैं सीधा बनाऊँ, मान लो ये जमीन है, ठीक है, ये क्या है, जमीन है। अब अगर कोई त्रिभुज, ठीक है, ये कोई त्रिभुज बना ये वाला, अब इसके लिए अगर आपको बोला जाए जमीन से कितना ऊंचाई है इसका, तो भाई यही तो इसका सबसे टॉप वाला हिस्सा है। अब ऊंचाई आप यही तो बोलोगे कि यार ये ऊंचाई है ये वाली, तो ये तो देखो त्रिभुज से बाहर चली गई, त्रिभुज तो इतना हिस्सा है, ऊंचाई तो इसकी बाहर चली गई ना। तो वही चीज़ यहाँ पर भी हो रहा है, क्योंकि ये इस तरह से है तो ऊंचाई बाहर चली गई है, है वही ऊंचाई, ठीक है। तो आप याद रखना इस चीज़ को। तो इतनी बात समझ में आई। जैसे ही इतना हुआ हम कहेंगे एक बटे दो से एक बटे दो कट गया, ई एन से ई एन कट गया, यहाँ पे क्या बचा देखो, यहाँ पे ऊपर ए डी बचा है, नीचे डी बी बचा है, तो ऊपर क्या बचा है ए डी और नीचे क्या बचा हुआ है डी बी। इसको समीकरण एक बोल के यहीं पे छोड़ दो, ठीक है। अब इसी तरह से हमें आगे क्या चाहिए, ए ई बटे में ई सी चाहिए, यानी कि मुझे यहाँ पर कुछ ऐसा त्रिभुज लेना है, ठीक है, जिसमें क्या आ रहा हो, ए ई आ रहा हो। तो ए ई फिर से ए डी ई में ही आ रहा है, तो मैंने लिखा त्रिभुज ए डी ई बराबर कितना हो जाएगा, वो तो वही होगा एक बटे दो, ठीक है। देखो फिर से यहाँ पे हाईलाइट कर दूं मैं ताकि आपको समझने में आसानी रहे। फिर से हम क्या कर रहे हैं भाई साहब, फिर से हम त्रिभुज ले रहे हैं ए डी ई, यही वाला, लेकिन इस बार आपको आधार ये वाला लेना है तो ऊंचाई फिर ये वाली हो जाएगी, है ना, क्योंकि इस आधार पे ये वाला लंब है डी एम, ठीक। तो मैंने यहाँ पर क्या किया, एक बटे दो गुणा में आधार होता है, आधार की जगह मैंने ए ई लिखा। क्यों ए ई लिखा, क्योंकि मुझे यहाँ पे ए ई लाना था, ठीक है। गुणा में, ठीक है, गुणा में ऊंचाई, ऊंचाई यहाँ पे डी एम है इस बार, ठीक है। अब मुझे कुछ इस तरह से इसको डिवाइड करना पड़ेगा कि ए के नीचे ई सी बचे, तो उसके लिए मैं क्या करूंगा, देखो उसके लिए मैं क्या करूंगा, उसके लिए मैं एक दूसरा त्रिभुज लूंगा, ठीक है, कौन सा वाला, ये वाला डी ई सी, कौन सा लूंगा मैं, डी ई सी, ठीक है। तो मैंने यहाँ पे लिखा, इसको मुझे डिवाइड कर देना है किस त्रिभुज के क्षेत्रफल से, त्रिभुज डी ई सी, ठीक है। क्या हो जाएगा, एक बटे दो गुणा में आधार, इसका आधार आपको ये मान के चलना है, यानी कि ई सी। अगर आपने ये आधार लिया है तो ये आधार आप तभी ले सकते हो जब इस पे ऊंचाई पता हो। तो यार देखो इसी को तो आगे बढ़ा रहे हैं, तो यानी कि ये देखो इसी का ही तो शीर्ष है इस त्रिभुज का ही, यानी यहाँ से अगर ये आ रहा है ऊंचाई, ठीक है, तो यही ऊंचाई इसके लिए भी काम करेगी, यानी कि ऊंचाई जो होगी वो फिर से डी एम ही रहेगी, ठीक है। ऊंचाई क्या रहेगी, डी एम। तो फिर से यहाँ देखो एक बटे दो, एक बटे दो कट गया, डी एम से डी एम कट गया, यहाँ क्या बचा, ए ई बटे में ई सी, ए ई बटे में ई सी, इसे समीकरण दो बोल दिया मैंने, इसको अभी यहीं पे छोड़ दो। अच्छा, अब एक बात और आपको यहाँ पे देखनी है, ठीक है, ये ऑलमोस्ट क्वेश्चन हो ही गया, बस आपको एक बात और यहाँ पे देखनी है, वो क्या है समझा देता हूँ। आपको देखना है कि जो ये त्रिभुज है ना, कौन कौन से, डी ई बी यानी कि ये वाला त्रिभुज, और डी ई सी यानी कि डी से ई पे गए सी पे, यानी कि ये वाला त्रिभुज। ये जो दो त्रिभुज दिख रहे हैं आपको, ठीक है ना, ये वाला और ये वाला, इन दोनों का क्षेत्रफल बराबर है। क्यों बराबर है उसको समझ लो। देखो ठीक है, इस बात को आप समझो कि अगर अपने पास दो समांतर रेखाएं हैं, ठीक है, दो समांतर रेखाएं हैं अगर अपने पास, और यहाँ पे समान आधार पे मैं कितने भी त्रिभुज बना दूं इन्हीं दोनों समांतर रेखाओं के बीच में, तो उनका क्षेत्रफल बराबर होता है, ठीक है। ये हमने क्लास नौ में पढ़ा था। जैसे मैंने मान लो ये आधार लिया और यहाँ से एक त्रिभुज बनाया, ठीक है, तो इस त्रिभुज का जो क्षेत्रफल होगा वही इस त्रिभुज का भी क्षेत्रफल होगा, ठीक है। बस कंडीशन याद रखनी है कि इनको मिलाना इन्हीं दोनों बिंदुओं पे, मतलब आधार यही रहना चाहिए सबका, ठीक है। अगर मान लो मैं यहाँ से मिला दूँ तो यहाँ पे एक त्रिभुज बना। इन तीनों त्रिभुजों का ही क्षेत्रफल बराबर होगा। कितने भी त्रिभुज बना दूं मैं जिनका आधार यही रहे और ये इन्हीं दोनों समांतर रेखाओं के बीच में हो, ठीक है, तो इनका क्षेत्रफल बराबर आता है। तो यहाँ से देखो यार, हम क्या बोल सकते हैं कि भैया जो अपना क्वेश्चन है ना, वहाँ पे ये दोनों तो समांतर रेखाएं हैं, यानी कि ये जो त्रिभुज हैं डी ई बी और डी ई सी, ये इन्हीं दोनों समांतर रेखाओं के बीच में है। दूसरी बात, दोनों का आधार ही क्या है, डी, डी दोनों में आ रहा है ना, इस त्रिभुज में भी देखो डी ई है, इस त्रिभुज में भी डी ई है, तो इनका क्षेत्रफल बराबर होगा। तो यही चीज़ मैं यहाँ पे लिख सकता हूँ, क्या लिख सकता हूँ कि भैया जो क्षेत्रफल है किसका, डी ई बी का, डी ई बी का वो बराबर है किसके क्षेत्रफल के, डी ई सी के, ठीक है, डी ई सी के, ठीक है। इन्हीं दोनों क्यों लिया, क्योंकि देखो जो ये दो समीकरण बनी थी ना ऊपर, इसमें ऊपर तो ए डी ई है, ए डी ई है, सेम चीज है, बस नीचे वाला ही तो पंगा कर रहा था, यहाँ पे डी ई बी आ रहा था और यहाँ पे डी ई सी आ रहा था। तो अगर किसी तरह से मैं डी ई बी और डी ई सी को ही बराबर कर देता तो ऊपर वाली चीज़ बराबर नीचे वाली चीज़ बराबर, मतलब पूरी चीज़ बराबर हो गई। तो अगर लेफ्ट वाली पूरी चीज़ बराबर हो जाएगी तो राइट वाली भी तो बराबर हो जाएगी। यही तो हमें चाहिए कि ये दोनों चीज़ बराबर हो जाए। देख लो यही जो जो चीज़ें लिखी हैं, ठीक है, यही तो हमें ऊपर सिद्ध करना था। तो हम अब क्या बोल सकते हैं कि भाई ये समीकरण तीन हो गई, एक दो और तीन से, देखो एक दो और तीन से ये दोनों बराबर हो गए। कैसे, ऊपर वाली चीज़ ऑलरेडी बराबर है, A D E A D E same चीज़ है, नीचे वाला डी ई बी था और डी ई सी था, जो कि यहाँ से डी ई बी और डी ई सी बराबर आ गए, यानी कि ये चीज़ इसके बराबर हो गई तो इसके राइट वाली भी बराबर होगी। इस बात को लिखने के लिए आपको सिंपली लिखना है समीकरण एक दो और तीन से ये बराबर इसके सीधा लिख दो, ठीक है। क्या लिखेंगे हम यहाँ पे, समीकरण एक दो व तीन से ए डी बटे में डी बी बराबर है ए ई बटे में ई सी, ठीक है ना, इन दोनों को उठा कर लिख दिया, ठीक है, यही सिद्ध करना था, सिद्ध हो गया। तो इस वीडियो में इतना ही, जल्दी मिलेंगे अगली वीडियो में। इस वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद।